तो यही सबसे छोटा चैप्टर है, नाइन चैप्टर। अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो आप class twelfth E S P new group search करेंगे तो आपको टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे वैश्वीकरण का अर्थ समझेंगे सबसे पहले कि वैश्वीकरण का अर्थ क्या है। तो देखिए, वैश्वीकरण का मतलब होता है प्रवाह। प्रवाह का मतलब होता है जब कोई एक चीज़ एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाए, दूसरी से तीसरी जगह पहुंच जाए, मतलब एक स्थान से दूसरे स्थान, एक देश से दूसरे देश जब कोई वस्तु पहुंचती है तो वो प्रवाह कहलाती है। ठीक है, अब उसमें वस्तु भी हो सकती है, विचार भी हो सकते हैं, व्यक्ति भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। एग्जाम्पल मैं आपको समझाऊंगा अच्छे से। सबसे पहले बस आप इतना याद रखो कि वैश्वीकरण का मतलब होता है प्रवाह, और प्रवाह जो होता है वो कई तरीके का हो सकता है। एग्जाम्पल आपके लिए है, जैसे मान लो विचारों का एक हिस्से से दूसरे हिस्से में पहुंच जाना, या तो देश में ही एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाना, या देश से विदेश में पहुंच जाना, या देश से पूरी दुनिया में पहुंच जाना। ठीक है, ये सभी क्या आ जाएगा, विचारों का एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाने में आएगा। तो विचार जब एक देश से दूसरे देश में, एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएं तो वो भी वैश्वीकरण का ही एक उदाहरण है। अब मान लीजिए वस्तु है, कोई कोई भी वस्तु है, अगर वो एक से अधिक देशों में पहुंच जा रही है, पहुंच पा रही है, तो उसे भी हम क्या कहेंगे, वैश्वीकरण के तहत ही रखेंगे। मान लीजिए पूंजी है, धन है, पैसा है, वो एक से ज़्यादा जगह पे पहुंच रहा है तो ये भी वैश्वीकरण हो जाएगा। अगर लोग अच्छा रोजगार, अच्छी आजीविका की तलाश में काम करने के लिए एक देश से दूसरे देश में चले जाते हैं रोजगार के लिए, तो ये भी वैश्वीकरण ही हो जाता है। मैं आपको कुछ उदाहरण दूंगा, आप उसे समझिए। देखिए, ये आपके सामने मान लीजिए आप कंप्यूटर या लैपटॉप लेना चाहते हैं, ठीक है, तो आप जब जाएंगे मार्केट में तो आपको कई सारे ब्रांड मिलेंगे। ठीक है, अब मान लीजिए आप पीसी लेने जा रहे हैं, यानी कि कंप्यूटर लेने जा रहे हैं, आप मार्केट में गए तो आपको वहाँ पे एसर ब्रांड मिल सकता है, लेनोवो मिल सकता है, एचपी, डेल, आसूस, इसके अलावा भी आपको और भी कई सारे ब्रांड मिल सकते हैं। तो यहाँ से अब जो मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ उसे ध्यान से समझो। एसर जो है एक कंपनी है, ये कौन से देश की कंपनी है, ये ताइवान की कंपनी है। ठीक है, और लेनोवो जो है ये चाइनीज़ कंपनी है, एचपी जो है ये अमेरिका की कंपनी है, डेल जो है ये भी अमेरिका की कंपनी है, आसूस जो है ये भी आ, शायद चाइनीज़ ही कंपनी है। ठीक है, तो इस तरीके से आप देखोगे कि ये सारे क्या हैं, विदेशी ब्रांड है, विदेशी ब्रांड है और इनकी मैन्युफैक्चरिंग जो होगी हो सकता है ये वहीं हुई हो। जैसे एसर का जो प्रोडक्ट है हो सकता है ये ताइवान में ही बना हो, लेनोवो चाइनीज़ प्रोडक्ट है हो सकता है चाइना में बना हो या फिर चाइना के अलावा किसी दूसरे देश में बना हो।
ठीक है, ये यूएसए में बना हो सकता है। यानी कि आप देख सकते हो कि ये सारे ब्रांड जो हैं बाहर के हैं, विदेशी हैं, लेकिन मार्केट में आपको ये मिलते हैं। तो यहाँ पे क्या है, कहने का मतलब मेरा उदाहरण मैं आपको जो समझाना चाह रहा था, अभी मैंने आपको बताया था जब कोई वस्तु एक देश से दूसरे देश में पहुँच जाए तो वो क्या है, वैश्वीकरण है। अब मान लीजिए आप एसर खरीद के लिए आए हैं और ये ताइवान की कंपनी थी और इस ये मैन्युफैक्चरिंग भी मान लो इसकी ताइवान में ही हुई है, ताइवान मेड इन ताइवान लिखा आपको मिल रहा है, यानी कि वो प्रोडक्ट आप जो खरीद के लाए वो ताइवान में बना है, बट आप इंडिया में हो पर आप आराम से उसको खरीद के लाए हो, यानी ताइवान से वो चीज़ आपको इंडिया में आराम से अवेलेबल है। तो इसका मतलब ये नहीं है कि केवल इंडिया में ही अवेलेबल होगी, ताइवान की ये चीज़ अमेरिका में भी बिकती होगी, ताइवान की यही चीज़ अफ्रीका में भी बिकती होगी, ताइवान से बनी हुई चीज़ कोरिया में भी बिकती होगी, ताइवान की चीज़ जापान में भी बिकती होगी। तो समझ रहे हो ना कि मतलब वस्तु किस प्रकार से एक देश से दूसरे देश में जा रही है, और ये है हमारा वैश्वीकरण। ठीक है, आप अच्छे से समझ गए। अब यही एग्जाम्पल मान लो इन सभी पे लागू हो जाते हैं। अब आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। एक और एग्जाम्पल देता हूँ। आप स्मार्टफोन खरीदने जाते हैं, मान लीजिए आप मोबाइल खरीदने जाते हैं और आपके सामने ये ब्रांड मिलते हैं, Oppo, Vivo, M I, Samsung, Lava, Sony वगैरह, ये आपको ब्रांड मिलते हैं। आप इनमें से कोई सा भी ब्रांड का मोबाइल खरीद सकते हैं। तो आपको ये पता है ये चाइनीज़ ब्रांड है, ठीक है, और आपको लिखा भी मिलेगा उसमें मेड इन चाइना, और आप उस चीज़ को खरीद लेते हैं। यानी कि वो चीज़ें जो हैं जो बाहर बन रही हैं पर आपको इंडिया में अवेलेबल हो जाते हैं। ऐसे ये केवल इंडिया में नहीं बल्कि दुनिया में अवेलेबल हो जाती है, दुनिया के दूसरे देशों में। ये सब मतलब बन कहीं रही हैं, बिक कहीं रही हैं, ये सब वैश्वीकरण का उदाहरण है। यहीं पे सैमसंग और एलजी की बात करें तो कोरिया की कंपनी है और आराम से अवेलेबल हो जाता है। लावा माइक्रोमैक्स की बात करें तो इंडियन कंपनी है, आपको ये भी अवेलेबल हो जाते हैं। सोनी जो है जापान वगैरह की कंपनी आपको दिखेगी यहाँ पे। तो आप समझ सकते हैं कि दुनिया भर में बनने वाले प्रोडक्ट विश्व भर में बिकते हैं, तो ये वैश्वीकरण है। ऐसे ही भारत में बनने वाले प्रोडक्ट जो हैं वो भी बाहर बिकते हैं, तो ये भी वैश्वीकरण का उदाहरण है। अब मान लीजिए विचारों का भी अभी मैंने आपको बताया था, विचार जब एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाए तो वो भी वैश वैश्वीकरण का ही उदाहरण है। हम क्या करते हैं, मान लो आप कोई नॉवल पढ़ते हो, आप कोई उपन्यास पढ़ते हो, उसको लिखने वाला जो है वो विदेशी है, मान लो कोई अमेरिकन राइटर है, उसने नॉवल लिखा, तो क्या उसका लिखा हुआ नॉवल जो है वो केवल अमेरिका में बिकेगा? नहीं, वो वर्ल्ड में बिक सकता है। अमेजॉन वगैरह पे आप नॉवल सर्च करोगे तो बहुत सारे विदेशी नॉवल आपको अवेलेबल हो जाते हैं और इंडिया के जो लोग हैं वो पढ़ते भी हैं। ऐसे ही इंडिया में लिखी हुई चीज़ें जो प्रेमचंद्र वगैरह के जो नॉवल होंगे वो विदेशों में भी जाते हैं। तो इस तरीके से हम जिस राइटर के की कहानी को पढ़ रहे हैं, उसके विचारों को समझ रहे हैं, कहीं ना कहीं उसके विचार से हम प्रभावित हो रहे हैं। जब विचार एक जगह से दूसरी जगह पहुंच जाएं तो ये भी वैश्वीकरण है। अब ये न्यूज़ के जरिए भी हो सकते हैं विचार में परिवर्तन, बुक्स के जरिए हो सकता है, मैगजीन के जरिए हो सकता है और फिल्मों के जरिए।
मान लीजिए आप कोई मूवी देख रहे हैं, जैसे आप कोई इंग्लिश मूवी देख रहे हैं, ठीक है, अब वहाँ पे अ, अमेरिका वगैरह की मूवी है कोई, उसमें आप एक्शन वगैरह जो भी है देखते हैं आप, तो इससे भी क्या है कि मतलब कहीं ना कहीं आप उसको पसंद कर रहे हैं तो वो भी आपके विचारों को प्रभावित कर रहे हैं। तो इस तरीके से विचार जो है एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं, ठीक है, वस्तु एक जगह से दूसरी जगह जा सकती है। अब आदमी लोगों का भी मैंने बताया था, जैसे मान लो कई सारे इंडिया के लोग होते हैं वो जाके काम करते हैं सऊदी अरेबिया में, कई लोग हैं जो ओमान में जाके काम करते हैं, कुछ लोग यूएस में काम करते हैं, कुछ ब्रिटेन में जाके काम करते हैं, यूके वगैरह में, दुनिया भर में मतलब इंडिया के लोग काम करते हैं। ऐसे ही विदेशी लोग भी भारत में आके काम करते हैं, यहाँ पे अपने रोजगार की तलाश में आते हैं और यहाँ पे कोई ना कोई कार्य में लगे रहते हैं। तो ये भी क्या है, लोग एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं तो रोजगार की तलाश में, ये भी वैश्वीकरण है। अब यहीं पे हम पूंजी का भी बता सकते हैं कि पूंजी जब, पैसा जब एक जगह से दूसरी जगह पहुंचे तो वो भी वैश्वीकरण है, ठीक है। ये बहुत सारे एग्जाम्पल देखिए, मैं आपको बहुत आसान करके समझा रहा हूँ, उम्मीद करता हूँ आप समझ जाएंगे। अब यहाँ पे एक और कहानी मैं आपको बता देता हूँ। वैश्वीकरण हम देखते हैं 1990 के बाद, इक्यानवे के बाद भारत में वैश्वीकरण को हम ज़्यादा पढ़ते हैं। क्या वैश्वीकरण पहले कभी नहीं था? क्या ये व्यापार और विचारों का आदान प्रदान क्या ये पहले कभी नहीं होता था? तो आप अगर एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ते हैं, प्राचीन इतिहास पढ़ते हैं, तो आपको वहाँ पे भी मिलता है। एग्जाम्पल के लिए आपने class twelfth history chapter one पढ़ा है। चैप्टर वन में आपने हड़प्पा सभ्यता पढ़ा होगा, आपको याद है। हड़प्पा सभ्यता में हमने क्या देखा था कि उसकी समकालीन सभ्यता मेसोपोटामिया वगैरह से क्या था, उसका व्यापार था, ये भी आपको याद होगा। यानी व्यापार वहां पे भी वस्तु का आदान प्रदान हो रहा है, यानी कि ये सारी चीजें वैश्वीकरण पहले भी थी। विचार जो हैं, विचार पहले से भी थे। जो विदेशी यात्री आते थे उनके विचारों से यहाँ के लोग प्रभावित होते थे, और विदेशी यात्री यहाँ के लोगों से प्रभावित होकर अपने वहाँ जाते होंगे, तो विचार इधर से उधर आते जाते रहते थे और लोग यात्राएं भी करते रहते थे। तो आप समझ जाएंगे कि वैश्वीकरण जो है पहले भी था और आज भी है। फर्क क्या है इसमें, अब ये समझिए, ये आपको फर्क समझना है कि वैश्वीकरण पहले भी था और वैश्वीकरण अब भी है, लेकिन अब इन सब चीज़ों में आई है तेजी। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताता हूँ, अगर आप एंशिएंट हिस्ट्री पढ़ोगे आपको पता लगेगा कि दिल्ली से पंजाब जाने में चालीस चालीस दिन लग जा रहे हैं। क्यों लग रहे हैं भाई? उस समय में आज की तरह हवाई जहाज़ नहीं होते थे, आज की तरह रेल नहीं होती थी, ठीक है, आज की तरह मतलब सुविधाएं नहीं होती थी, इतनी अच्छी सड़कें नहीं होती थी। तो एक व्यक्ति वहाँ से, दिल्ली से आप पंजाब जा रहे हैं, मान लो चालीस दिन में जा रहा है, इतना समय लगा रहा है। लेकिन आज के समय में अगर कोई दिल्ली से पंजाब जाएगा तो वो कुछ घंटों में पहुंच जाएगा, ठीक है। आज क्यों पहुंच पा रहा है? क्योंकि आज टेक्नोलॉजी जो है उसका विकास हो गया है। उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे समझ में आ रहा होगा, विद एग्जांपल आपको समझा रहा हूं। तो अब यहां पे आप समझिए वैश्वीकरण के कारण क्या है, यानी वैश्वीकरण पहले भी था और वैश्वीकरण अब भी है, बस फर्क यह है कि अब जो चीज, जो जिस चीज में पहले बहुत समय लगता था अब वो बहुत कम समय में हो जाती है। अब दूसरा एग्जाम्पल आप देखिए, कि आज के समय में देखो क्यों हो पाया ये सब पॉसिबल। सबसे पहले देखो टेक्नोलॉजी के कारण। उस समय में इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी, प्रौद्योगिकी, तकनीक नहीं थी जितनी तकनीक अच्छी आज के समय में हो गई है। एग्जाम्पल मैं आपको देता हूँ टेलीफोन का, ठीक है, टेलीफोन का। जैसे मान लीजिए आज से अगर हम सौ डेढ़ सौ साल पहले देखें तो जो कम्युनिकेशन होता था उसका एक साधन होता था चिट्ठी, जिसको हम कहते हैं पत्र। अब मान लो आप दिल्ली में हो और आपका कोई रिलेटिव जो है वो मान लो पंजाब में है, ठीक है, मान लो वो कोई पंजाब में है, तो आप क्या करोगे, यहाँ से चिट्ठी लिखोगे, वो चिट्ठी जाएगी पंजाब में, हो सकता है दस दिन लग जाए, फिर वहाँ से वो उसको पढ़ेगा और वो आपको रिप्लाई करेगा, हो सकता है उधर से चिट्ठी आने में दस दिन लग जाए, यानी आपके बीच में जो कम्युनिकेशन हो रहा है उसमें आपको बीस दिन का समय लग रहा है और काफ़ी मुश्किल था। लेकिन आज के समय में जब टेलीफोन का आविष्कार हो गया, टेलीफोन आ गया, उसके बाद क्या है, आप यहाँ से कुछ नंबर डायल करोगे, चंद सेकंडों में आपकी कॉल उसके पास पहुँच जाएगी और आप बिल्कुल लाइव बातें कर पाओगे। और व्हाट्सएप आज के समय में और ये फेसबुक वगैरह, आप समझते हैं कि कितना मतलब टेक्नोलॉजी में बदलाव आया है। जैसे ही टेक्नोलॉजी बदल गई, वैश्वीकरण के मायने भी बदल गए। वैश्वीकरण में ये जो चीज़ें जो जिसमें पहले बहुत मुश्किलें आती थी वो बहुत आसान हो गई। तो ये आप समझ सकते हैं। वैश्वीकरण का कारण अगर पूछें तो आप बता सकते हो टेक्नोलॉजी एक कारण हो जाएगा, टेलीफोन, टेलीग्राफ का आविष्कार हो जाएगा, छापी मुद्रण, ये सॉरी टाइपिंग की मिस्टेक है, इसको छपाई या फिर मुद्रण तकनीक कह सकते हैं, छपाई तकनीक। पहले जो किताबें लिखी जाती थी, आप देखोगे मुगल काल में आप पढ़ते होते पांडुलिपि लिखी जाती थी, हाथ से किताबें लिखी जाती थी। एक किताब को लिखने में दस दस साल लगा देते थे राइटर, तब जाके एक किताब बन पाती थी। लेकिन जब छपाई तकनीक आ गई, छपने लग गई किताबें, उसके बाद क्या है, एक बार में एक किताब जैसे बन गई, उसको छापने के लिए मतलब एक ही दिन में सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ किताब बड़े आराम से छाप देते हैं, जबकि पहले दस साल में केवल एक ही किताब बन पाती थी। तो प्रिंटिंग वगैरह आने के बाद कितना ज़्यादा बदलाव आया। तो ये वैश्वीकरण, इनके कारण वैश्वीकरण जो था तेजी से फैलने लगा। वैश्वीकरण जो है, लोग अक्सर सोचते हैं कि ये मतलब इसके कुछ ही प्रभाव होते हैं, पर ये बहुआयामी अवधारणा के रूप में देखा जाता है, यानी इसके कई क्षेत्रों में हमें प्रभाव देखने को मिलते हैं। एग्जाम्पल के लिए इसके राजनीतिक प्रभाव भी होते हैं, इसके आर्थिक प्रभाव भी होते हैं, इसके सामाजिक प्रभाव भी होते हैं, इसके सांस्कृतिक प्रभाव भी होते हैं। ठीक है, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में, हर क्षेत्र में आप देखोगे तो वैश्वीकरण के प्रभाव होते हैं। आई होप आपको इतना समझ में आया होगा। अब चलते हैं हम आगे, बात करते हैं सबसे पहले हम वैश्वीकरण के राजनीतिक परिणाम के, कि क्या राजनीतिक परिणाम हुए हैं। तो देखिए ध्यान से समझिए आप इस चीज़ को, ये पॉइंट आपको याद रखने। सरकार की नीतियों, कार्यों और भूमिका में अब बदलाव आ रहा है। आज से अगर 100 साल, 150 साल, 200 साल पहले आप देखोगे तो सरकार की भूमिकाएं कुछ अलग तरीके से होती थी। ठीक है, कई जगह पे तो सरकार ही नहीं होती थी, राजतंत्र होता था, राजा का शासन होता था, तानाशाही शासन होता था, लोकतंत्र ना के बराबर था, तो बिल्कुल अलग था। जैसे जैसे समय बीतता गया, ठीक है, और वैश्वीकरण का दौर आता गया, तो सरकार की जो नीतियाँ थी, पॉलिसी, काम करने का तरीका, सरकार की भूमिका, उसमें चेंजेस आने लगे। उद्योगों में अब सरकार जो है थोड़ा कम हस्तक्षेप करती है। पहले क्या होता था, सरकार का पूरा हस्तक्षेप होता था।
अब सरकार क्या करती है, अपने आप को ज़्यादातर कल्याणकारी राज्य की धारणा से हटकर न्यूनतम हस्तक्षेप वाली नीति अपना रही है। यानी अब क्या कर रही है सरकार कि ज़्यादातर मतलब बहुत मतलब योजनाएं बनाने से थोड़ा सा हटकर कम से कम हस्तक्षेप वाली नीति अपना रही है। कम से कम हस्तक्षेप, जो बहुत बेसिक सुविधाएं हैं जनता के लिए उसके लिए ही काम करती है। सरकार के पास उच्च तकनीक आ रही है अब धीरे धीरे, और सरकार उस अच्छी तकनीक से अपने सरकार जो है अपने नागरिकों पर नियंत्रण बना रही है। एग्जाम्पल के लिए आधार कार्ड वगैरह आप जानते हो, आधार कार्ड एक तकनीक है, उसके तहत आपके फिंगरप्रिंट स्कैन वगैरह होते हैं। कल को क्या होता है, आप कभी भी कहीं बाहर होते हो तो आपके फिंगरप्रिंट स्कैन करके पता लगाया जा सकता है कि भाई ये फलाना व्यक्ति है, इसका आधार कार्ड यहाँ बना हुआ है, इसका ये एड्रेस है और ये यहाँ का है। मतलब समझ रहे हो ना, और भी कई सारी तकनीक हैं, टेक्नोलॉजी है जिससे व्यक्तियों पे नियंत्रण रखा जा सकता है सरकार के द्वारा। राज्य, राज्य का मतलब यहाँ पे सरकार है, ठीक है। राज्य जो है अब कुछ कामों तक अपने को सीमित रखता है, कुछ मेन कामों तक, जैसे कि कानून बनाना या फिर अपने देश में व्यवस्था बनाना या नागरिकों को सुरक्षा देना, बस यही काम करता है राज्य। अब ज़्यादा मतलब हस्तक्षेप वाला काम करना राज्य ने बंद कर दिया, यानी सरकार ने ज़्यादा हस्तक्षेप करने वाला काम बंद कर दिया। राज्य देखा जाए तो अभी भी राज्य ताकतवर है। तो ये कुछ राजनीतिक परिणाम थे। बेसिक आपको चार पाँच छः सात पॉइंट बताए हैं, और क्वेश्चन यहाँ से काफ़ी मतलब मैं आपको बताऊंगा लास्ट में कि क्वेश्चन किस प्रकार से आता है। जो आपको वीडियो में बताऊंगा उससे बाहर एक भी लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आएगा, क्योंकि बेसिक क्वेश्चन आते हैं इस चैप्टर से बिल्कुल। अब यहीं पे अगर हम बात करें वैश्वीकरण के राजनीतिक परिणाम आपने देख लिए, इसके सांस्कृतिक प्रभाव भी कुछ हुए हैं। अब सांस्कृतिक प्रभाव क्या है इसको समझिए। देखिए हमारी जो संस्कृति है, भारतीय सभ्यता, भारतीय संस्कृति, उसमें काफ़ी चेंज हो रहा है, हम मॉडर्न होते जा रहे हैं, यानी हमारे विचार जो हैं बदलते जा रहे हैं, और ये वैश्वीकरण के कारण हो पाया। ठीक है, एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, खान पान में बदलाव। अब जो भारत है, भारत में आज से सौ साल पहले कैसा खान पान होता था, तो आप देखो कि गांव के जो ज़्यादातर लोग गांव में रहते थे, दूध, दही, घी, ठीक है, मांस वगैरह और और भी अन्य चीज़ें, इन सब चीज़ों को ज़्यादा खाते थे। लेकिन अब क्या है आज के समय में, चाउमीन, बर्गर, ठीक है, मोमोज़ और पता नहीं क्या पिज़्ज़ा वगैरह, ये सारी चीज़ें बहुत चलने लगी हैं। पहले इन चीज़ों का नामो निशान नहीं होता था, आज ये चीज़ें कम होती जा रही हैं और हम लोगों का इनसे मोह भंग हो रहा है और इन चीज़ों में जा रहे हैं। यानी कि ये हमारे खान पान में बदलाव हो गया, और ये किसके कारण हो पाए, वैश्वीकरण के कारण हो पाए। समझ रहे हो आप इस चीज़ को, यानी हमारे खान पान में बहुत ज़्यादा बदलाव आया है। अब आगे देखिए रहन सहन में बदलाव। रहन सहन में क्या होता था कि पहले जो लोग होते थे उनका जो रहन सहन होता था बहुत ही साधारण होता था। भाई सुबह उठते थे, काम करते थे और अपना जो भी उनका काम है सुबह उठ के करेंगे, नौकरी वगैरह जो है उस पर जाएंगे, जिसका बिजनेस है वो उस पर लगेगा, और रहन सहन जो होगा साधारण सिंपल होगा, ठीक है, और तौर तरीके जो थे बिल्कुल बदले हुए थे। लेकिन अब के समय में देखो तो रहन सहन में बदलाव आ रहा है, ज़िंदगी जो है वो बिल्कुल फास्ट होती जा रही है। पहले क्या होता था कि जैसे मान लो किसी व्यक्ति का एक्सीडेंट हो गया तो कम से कम दस लोग आ जाएंगे उसको हाल चाल देखने, उसको हॉस्पिटल पहुंचाने या फिर उसके उसकी मदद करने। आज के समय में क्या हो रहा है, ज़िंदगी इतनी फास्ट हो रही है, अगर आप रोड पे देखोगे किसी का एक्सीडेंट हो गया तो लोग गाड़ी से चलते चलते जाएंगे और देखते देखते जाएंगे, पर कोई उसकी हेल्प करने के लिए नहीं आता। लोगों के पास समय ही नहीं बचा है, ठीक है, समझ रहे हो आप मेरी बातों को। तो रहन सहन और हमारा जो तौर तरीका था वो बदलने लगा है। संस्कृतियों का ह्रास हो रहा है, यानी जो हमारी संस्कृति होती थी, पुरानी संस्कृति, हमारा जो त्यौहार वगैरह होते थे या जो हमारा पहनावा होता था, जो भी होता था, मतलब वो बिल्कुल धीरे धीरे ख़त्म होता जा रहा है। और हम कहीं ना कहीं अमेरिकी संस्कृति, पश्चिमी सभ्यता के अनुसार हम ढलते जा रहे हैं। हमें उनकी चीज़ें जो हैं वो ज़्यादा लुभावनी लगती है, हम उनके जैसा बनना चाहते हैं, हम मॉडर्न होना चाहते हैं। तो हमारी जो संस्कृति है वो चीज़ें क्या हो रही है, धीरे धीरे ख़त्म होने की ओर है। इसीलिए लोग इसका विरोध भी करते हैं वैश्वीकरण का। आगे जब मैं आपको वैश्वीकरण का विरोध बताऊंगा, पढ़ाऊंगा, वहाँ पे बताऊंगा कि संस्कृति में बदलाव आने से लोग इसका विरोध भी कर रहे हैं। अमेरिकी संस्कृति की तरफ झुकाव हो रहा है। आज के समय में हर कोई अमेरिका जैसा बनना चाहता है, अमेरिका के लोगों जैसा बनना चाहता है, जिस तरीके से वो, अब आप देखते हो पहले हम धोती कुर्ता जो होता था, हमारी जो पहनावा होता था, धोती कुर्ता पहनते थे लोग, साड़ी वगैरह पहनते थे। आज के समय में उसकी जगह किसने ले ली है, जीन्स ने ले ली है, ठीक है। पहनावा जो है हमारा बिल्कुल बदलता जा रहा है और सूट वगैरह पहनने लगे हैं, कोट टाई वगैरह यूज़ करने लगे हैं, जो कि पहले हमारे यहाँ पे कभी नहीं होता था। पहले का पहनावा बिल्कुल अलग था और अब का बिल्कुल अलग है। कहीं ना कहीं हम अमेरिकी संस्कृति की तरफ झुक रहे हैं, ठीक है। महिलाओं की स्थिति में कमी भी आई है और महिलाओं की स्थिति में कुछ सुधार भी हुए। कमी और सुधार को इसको समझना आपको बहुत अच्छे तरीके से। देखिए सुधार क्या है कि आज से कई साल पहले ये माना जाता था कि महिलाओं को ज़्यादा पढ़ाकर क्या करना है, ज़्यादा पढ़ाएंगे तो इनको जब इनकी शादी होगी लड़कियों की तो इनको चूल्हा चौका करना है सारी ज़िंदगी, ऐसा कहते थे पहले। मैं आपको बताऊं पचास साठ साल सत्तर साल पहले ऐसी सोच होती थी, तो वो जो घर की लड़कियां होती थी उसको ज़्यादा पढ़ाते नहीं थे। लेकिन आज क्या है, आज ये विचारधारा बदल रही है। आज के समय में लड़कियों को पढ़ाया जाने लगा है और लड़कियों कई क्षेत्र में आगे भी हैं, जैसे कि मान लो डॉक्टर बन रही हैं, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में आप देख सकते हो, या फिर आप I S I P S में देख सकते हो। यानी कि ऐसा कोई क्षेत्र नहीं है जहाँ पे महिलाएं ना हो और जहाँ पे उन्होंने अच्छे कार्य करके ना दिखाए हों। तो आप समझ सकते हो कि मतलब पहले क्या सोच थी और अब क्या सोच है। तो ये हम कह सकते हैं कि महिलाओं की स्थिति में सुधार आया है, लेकिन महिलाओं की स्थिति में कमी आई है। कमी कैसे आई है, आप फिल्में देखते हो और खासकर विदेशी फिल्में, और कहीं ना कहीं उन फिल्मों से हमारे ऊपर क्या इफेक्ट पड़ता है कि महिलाओं को उपभोग की वस्तु समझा जाता है, यानी कि उनको बहुत गलत तरीके से फिल्मों में प्रदर्शित किया जाता है हमारे सामने, और हमारे दिमाग में एक गलत इमेज बनाई जाती है महिलाओं के प्रति, और कहीं ना कहीं बहुत मतलब अब आप समझ जाइए इन सब चीज़ों को, मैं ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ। तो यही सब चल रहा है, ठीक है। तो कमी भी आ रही है और इनकी स्थिति में सुधार भी हुआ है, दोनों तरह के हमें देखने को मिले हैं वैश्वीकरण के तहत। विदेशी फिल्मों का बहुत चलन हो गया है, विदेशी फिल्में, विदेशी त्यौहार, आप वैलेंटाइन डे वगैरह बहुत देखते हैं। और आज से कई साल पहले हमें तो पता ही नहीं होता था कि वैलेंटाइन डे नाम का भी कोई त्यौहार होता है, पर आज के समय में तो हर किसी को पता होता है, ठीक है। तो आप समझ रहे हो कि कहीं ना कहीं हमारा जो रुझान है वो बिल्कुल बदलता जा रहा है, ठीक है। विदेशी फिल्में, विदेशी त्यौहार, वहाँ का संगीत, रॉक म्यूज़िक और इंग्लिश जो गाने होते हैं उसको बहुत ज़्यादा आजकल के जो जनरेशन है, नई जनरेशन, वो बहुत उसको पसंद करने लगी है। तो आप समझ सकते हो कि हमारा ये जो बदलाव हो रहा है ना, हमारे रहन सहन में, हमारे तौर तरीकों में, हमारे विचार में, ये सब वैश्वीकरण का ही उदाहरण है। रूढ़िवादिता खत्म हो रही है ऐसा कहा जा रहा है। रूढ़िवादिता का मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। रूढ़िवादिता क्या है? कुछ ऐसी बातें जिसके पीछे कोई लॉजिक हो या ना हो पता नहीं, पर वो पुराने समय से चली आ रही है। उदाहरण देता हूँ, हम आपने सुना होगा आप रास्ते पे जा रहे हो, बिल्ली ने रास्ता काट दिया, बिल्ली ने रास्ता काट दिया, उसको क्या माना जाता है? उसको माना जाता है कि ये कुछ नकारात्मक है, ये गलत है। अब इसके पीछे क्या विज्ञान है क्या नहीं है ये ना पता हो, लेकिन हम इस चीज़ को सही मानते हुए आ रहे हैं। तो ये रूढ़िवादिता है, ये वैश्वीकरण के कारण ख़त्म होने लगी है। आज से पिछली जनरेशन में या उनसे पहले की जनरेशन में ये चीज़ें मानी जाती थी, पर अब धीरे धीरे ये चीज़ें कम होती जा रही है, लोग इस पर विश्वास कम करने लगे हैं। विदेशी संस्कृति का प्रसार हो रहा है, लोगों के विचारों में बहुत ज़्यादा बदलाव देखने को मिल रहा है, विचार हमारे बदल रहे हैं। तो ये वैश्वीकरण का सांस्कृतिक प्रभाव था। आप समझ रहे हैं सांस्कृतिक प्रभाव किस प्रकार से है। अब बात कर लेते हैं वैश्वीकरण के कुछ आर्थिक प्रभाव। तो आर्थिक प्रभाव देखो, मुक्त व्यापार का जो कॉन्सेप्ट है ये पूरी दुनिया में छा गया है और फ्री ट्रेड वाला सिस्टम हो गया है कि दुनिया के विभिन्न देशों के बीच में आपसी व्यापार हो रहा है। अभी हमने पढ़ा कि ताइवान की चीज़ इंडिया में बिक रही है, चाइना की चीज़ इंडिया में बिक रही है, यूएसए की चीज़ इंडिया में बिक रही है, ऐसे इंडिया की चीज़ें भी दूसरे देशों में बिक रही होंगी। तो इस तरीके से हम देखें तो कहीं ना कहीं व्यापार जो है दुनिया के देशों में बढ़ा हुआ है। तो आप इसको पॉइंट को याद कर लें। आगे देखो, आयात से प्रतिबंध हटाए जा रहे हैं। अब यहाँ पे क्या होता था, मैं आपको एक उदाहरण से समझाता हूँ। आपने सुना होगा संरक्षणवाद की नीति, संरक्षणवाद की नीति। अब ये संरक्षणवाद की नीति क्या होती है, ये भारत ने अपना रखी थी। इसमें क्या होता था, इसमें ना हम जो कोशिश करते थे कि हम व्यापार करेंगे तो अपने देश के अंदर करेंगे, यानी कि मान लो हम कोई प्रोडक्ट खरीदते हैं, मान लीजिए कोई भी प्रोडक्ट खरीदते हैं आप, मान लो आप मोबाइल खरीद रहे हो, तो हम कोशिश करेंगे अपने देश में इंडिया की कंपनी में बना हुआ मोबाइल खरीदेंगे, इंडियन ब्रांड। या मान लो आपको कोई भी एक्स वाई जेड कोई भी सामान खरीदना है, कोशिश करेंगे कि भारत में मैन्युफैक्चरिंग हुई हो उसकी, भारतीय कंपनी हो, हम उसका प्रोडक्ट खरीदेंगे। और सरकार भी इसको बढ़ावा देती थी ताकि जो देश के जो उद्योग हैं, देश के जो बनने वाली चीज़ें हैं उसको प्रमोट किया जा सके, ठीक है। विदेशी कंपनी का प्रोडक्ट कम खरीदते थे और उस पर टैक्स भी ज़्यादा लगा देते थे ताकि लोगों को वो चीज़ महंगी पड़े तो लोग विदेशी चीज़ों को कम खरीदें और देश में बनी हुई चीज़ों को ज़्यादा खरीदें। इस चीज़ को बोलते हैं संरक्षणवाद की नीति। भारत ने ये नीति अपना रखी थी, लेकिन इससे क्या हुआ कि भारत में कंपटीशन नहीं आ पाया। दुनिया व्यापार करके बहुत आगे बढ़ गई तो भारत नीचे वाले लेवल पे आने लगा। अब हमारे मार्केट में कंपटीशन ही नहीं था, कुछ गिने चुने ब्रांड थे, लेकिन जैसे ही दूसरी ब्रांड की एंट्री हुई, वैश्वीकरण की नीति को अपनाया और व्यापार को बढ़ावा दिया, जब दूसरे ब्रांड आए तो वो सारी चीज़ें सस्ती आने लगी। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। पहले जो मोबाइल आते थे, छोटे छोटे मोबाइल जो होते थे वो भी बहुत महंगे आते थे, ठीक है। कैमरे वाला जो फ़ोन होता था सिंपल, वो भी काफ़ी महंगा होता था। लेकिन जैसे ही चाइना की एंट्री हुई इन चीज़ में, तो अब चाइनीज़ जो चीज़ें हैं वो इससे आधी कीमत में हमें इससे दो गुने फीचर अवेलेबल कराने लगे। तो हम क्या हुआ, हमारा झुकाव जो बढ़ा चाइना की तरफ, उन प्रोडक्ट की तरफ। अब ऐसे में जो ये ब्रांड जो बहुत चल रहे थे अपने समय में संरक्षणवाद में, ये गायब होने लगे। अब जब ये गायब होने लगे तो ऐसे में इन कंपटीशन आ गया मार्केट में। तो अब इनको भी अगर अपनी इमेज बचानी है, अपना प्रोडक्ट बेचना है, तो इनको भी क्वालिटी, अपना प्राइस घटाना होगा, अपने फीचर बढ़ाने होंगे, क्वालिटी बढ़ानी होगी। तो ये सब चलता रहा। तो आप समझ गए होंगे कि संरक्षणवाद क्या है और संरक्षणवाद में क्या-क्या फ़ायदे और क्या नुकसान हुए थे, ठीक है, ये है। लेकिन आप सोचोगे कि वर्तमान समय में फिर से बॉयकॉट चाइना की आवाज़ उठ रही है, ठीक है, यानी चाइना के प्रोडक्ट को बॉयकॉट करो, इंडिया में बने हुए प्रोडक्ट को प्रमोट करो। तो क्या ये फिर से संरक्षणवाद की नीति है? तो ये संरक्षणवाद की नीति नहीं है। संरक्षणवाद की नीति कैसे नहीं है? क्योंकि चाइना को बॉयकॉट करने के पीछे जो कारण है वो कारण अलग है। आप कोविड नाइन्टीन और बहुत सारी चीज़ें देख सकते हो, ये कारण है। और दूसरा क्या है, बाइकॉट चाइना का मतलब ये नहीं है कि हम अमेरिका का प्रोडक्ट नहीं लेंगे, ताइवान का प्रोडक्ट नहीं लेंगे, हांगकांग का प्रोडक्ट नहीं लेंगे, अन्य देशों का प्रोडक्ट नहीं लेंगे, जापान का प्रोडक्ट नहीं लेंगे, हम उनका भी प्रोडक्ट लेंगे, लेकिन चाइना को बॉयकॉट करने की बात कर रहे हो। और ऐसे में क्या है, इंडिया में बने हुए प्रोडक्ट को इंडिया के तो यूज़ करेंगे, प्लस में इसको हम बाहर भी भेजेंगे। तो ये संरक्षणवाद नहीं है, ठीक है। कई सारे बच्चे सोच रहे हो तो इसे संरक्षणवाद नहीं कहा जाएगा। तो आप समझ गए होंगे इसे। इसके बाद क्या है कि पूंजीवादी देशों को लाभ हो रहा है। वैश्वीकरण का जो आर्थिक प्रभाव है उससे पूंजीवादी देशों को ज़्यादा फायदा होता है, क्योंकि ये जो देश होते हैं इनके पास अच्छी टेक्नोलॉजी होती है या अच्छे प्रोडक्ट बना सकते हैं, अच्छे प्रोडक्ट बनाने की वजह से देश में भेज सकते हैं। विकसित देश अपनी वीजा नीति कठोर बना लेते हैं। जो विकसित देश होते हैं वो अपनी वीजा नीति को क्या करते हैं, कठोर बना लेते हैं। क्यों कठोर बनाते हैं? ताकि कोई भी व्यक्ति आराम से उन देशों में जाकर ना रह सके, वहाँ पे काम करना उसके लिए उतना आसान ना रहे। ऐसे में क्या होता है, विकसित देश नहीं चाहते कि दूसरे देश के लोग वहाँ पे आएँ, उनके रोजगार को छीनें, उनके यहाँ पे काम करें और मतलब उनको नुकसान हो किसी तरीके से, इसीलिए वो इन अपनी वीजा नीति जो है उसको कठोर बनाते हैं। निजीकरण और पूंजीवाद को बढ़ावा मिल रहा है, ऐसा कहा जाता है वैश्वीकरण से, और लाखों लोगों को रोजगार भी मिला है, क्योंकि जब बहुत सारी, देखिए यहाँ पे एक मल्टीनेशनल कंपनी वाला भी सीन है, इसे भी समझिए। मल्टीनेशनल कंपनी कौन सी कंपनी होती है? ऐसी कंपनी होती है जो मान लो जैसे कोरिया की कोई कंपनी है, वो दुनिया के अलग अलग देशों में जाके अपने मैन्युफैक्चरिंग हब बनाते हैं उसको, और वहाँ पे अपनी फैक्ट्री कारखाने लगाते हैं, वहाँ से अपने प्रोडक्ट को बनाते हैं और दुनिया में सेल सेल करते हैं। मान लो कोरिया की कंपनी है सैमसंग, तो सैमसंग ने केवल कोरिया में ही थोड़ी ना अपनी चीज़ को बना के दुनिया में बेचते हैं। वो क्या करते हैं, वो इंडिया में भी लगा लेंगे अपने मैन्युफैक्चर करेंगे, वो किसी दूसरे देश में भी मैन्युफैक्चर करेंगे, किसी तीसरे देश में भी करेंगे, किसी चौथे देश में भी करेंगे, पचासों देश में कर सकते हैं। यानी एक कंपनी जब अलग अलग देशों में जाके अपने इन्वेस्ट करती है, पूंजी लगाती है, वहाँ पे काम करती है, वहाँ से चीज़ें बनाती है, तो एक तरह से वो एमएनसी की तरह काम करती है, ठीक है। और और यहाँ पे एक चीज़ आपको ये देखनी है कि यहाँ पे जो प्रोडक्ट बनता है, जिस देश में बनता है, वहाँ पे जो काम करने वाले भी लोग होते हैं, वो भी तो वर्कर भी तो होंगे। वो वर्कर कहाँ से होंगे? अब कोरिया की कंपनी मान लो इंडिया में लगी है तो उसमें काम करने वाले कोरिया से थोड़ी ना आएंगे लेबर वगैरह, वो तो इंडिया से ही रहेंगे। तो इससे क्या होता है, जो काम करने वाले लोग यहाँ पे होंगे तो इन लोगों को, लाखों लोगों को रोजगार भी मिलता है। तो ये भी कह सकते हैं लाखों लोगों को रोजगार भी मिला है, बाजार में कॉम्पिटिशन भी बढ़ा है, प्रतिस्पर्धा भी बढ़ी है, बाजार में विभिन्न देशों के उत्पाद जो हैं वो आसानी से उपलब्ध हो जाते हैं। आज अगर आप अमेजोन खोल के देखोगे अभी और उसमें बहुत सारे प्रोडक्ट सर्च करोगे तो आपको वहाँ पे चाइना में बना हुआ, यूएसए में बना हुआ, दुनिया में कहीं पे भी बना हुआ प्रोडक्ट बहुत आसानी से अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें, तो ये तो हो गया आपका आर्थिक प्रभाव। आगे है भारत और वैश्वीकरण, ठीक है। भारत और वैश्वीकरण, इसके बाद वैश्वीकरण का विरोध देखेंगे और फिर ये हमारा टॉपिक जो है वो खत्म हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं भारत और वैश्वीकरण का क्या मतलब है। तो दुनिया में तथा भारत में वैश्वीकरण का इतिहास जो है बहुत पुराना है। मैंने आपको चैप्टर वन वाला हिस्ट्री का एग्जाम्पल दिया था। भारत में बनी बनाई वस्तुओं का आयातक, भारत जो है बनी बनाई वस्तुओं का आयातक यानी उनको खरीदता है और कच्चे माल का निर्यातक था, ऐसा होता था। भारत ने आज़ादी के बाद से यह फैसला किया कि हम दूसरे देशों पर निर्भरता को ख़त्म करेंगे। हम क्या करेंगे, बाहर से जो आयात करते थे उसको कम करेंगे, अपने देश में चीज़ों को बनाएंगे, उसको यूज़ करेंगे और उसको बाहर भी निर्यात करेंगे, ठीक है। इसको संरक्षणवाद की नीति कहा गया, मैंने आपको शुरू में बताया था। और, और अपने देश, देखिए कुछ टाइपिंग की मिस्टेक है, इसे मैं बाद में ठीक कर दूंगा, आप इसे समझिए। और अपने देश के उत्पादकों को प्रोत्साहन यानी प्रमोट करेंगे। इससे कुछ क्षेत्रों में तरक्की हो गई, लेकिन कुछ क्षेत्र डूब गए। बाकी देशों की तुलना में भारत पिछड़ गया। ऐसे में उन्नीस सौ इक्यानवे में वित्तीय संकट वाली आ, समस्या को झेल रहा था। ऐसे में नई आर्थिक नीति अपनाई गई, ठीक है। उन्नीस सौ इक्यानवे में नई आर्थिक नीति एलपीजी, आप इसका वीडियो मैं आपको दूंगा डिस्क्रिप्शन में, एलपीजी वीडियो जरूर देखें, लिबरेशन, प्राइवेटाइजेशन और globalization, ये भी आपको समझना है, ठीक है। व्यापार की जो बाधाएं थी वो खत्म कर दी गई। तो ऐसे में क्या हुआ, जब लगा कि भाई आ, हम पिछड़ रहे हैं, संरक्षणवाद की नीति से हमें बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं हो रहा है, तो हमने व्यापार में जो बाधा लगा रखी थी उसको ख़त्म की। इससे क्या हुआ, हम बाहर से व्यापार करेंगे, बाहर वाले देश का भी प्रोडक्ट हम खरीदेंगे। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि वैश्वीकरण से विकासशील देशों को लाभ होने शुरू हो गए। तो ये था। अब भारत में वैश्वीकरण का विरोध भी हुआ है, बहुत ज़्यादा विरोध हुआ है। अब आपके दिमाग में आएगा कि विरोध क्यों हुआ है, तो देखिए इसके पीछे कई सारे कारण हैं, एक कारण नहीं है, कई कारण है, तो सबको समझते हैं। पूरी दुनिया में वैश्वीकरण की आलोचना हो रही है।
वामपंथी जो हैं और दक्षिणपंथी जो हैं, दोनों तरह के लोग जो हैं इसका विरोध कर रहे हैं। वामपंथी कौन होते हैं और दक्षिणपंथी कौन होते हैं, आप ये बता सकते हैं। वामपंथी जो कम्युनिस्ट विचारधारा के लोग हैं, ठीक है, तो वामपंथी दक्षिणपंथी की बात हम करें, वामपंथी वो लोग होते हैं जो कम्युनिस्ट विचारधारा को मानते हैं, दक्षिणपंथी वो जो होते हैं जो खुली प्रतिस्पर्धा वाली विचारधारा को मानते हैं। वामपंथी कहते हैं कि जो आज के समय में वैश्वीकरण है वो पूंजीवाद की एक खास व्यवस्था है, इससे भारत को क्या हो रहा है, नुकसान हो रहा है, ऐसा भी भारत में लोग कहते हैं। ये धनी को धनी बना रहा है, यानी कि कह रहे हैं वैश्वीकरण जो है अमीर को तो अमीर बना रहा है पर गरीब को गरीब बना रही है, यानी जो गरीब है वो और गरीबी की तरफ जा रहा है, लेकिन जो अमीर है वो अमीर बनता जा रहा है। ये जो हो रहा है इस तरीके से इसकी आलोचना की गई, यानी वामपंथी और दक्षिणपंथी दोनों तरह के लोग जो हैं इसको विरोध करते हैं। कहते हैं कि इससे राज्य कमजोर हो रहा है, राज्य का मतलब है सरकार कमजोर हो रही है, ऐसा कह रहे हैं। कहते हैं कि राज्य जो है गरीबों के हितों की रक्षा नहीं करता, यानी अब जो सरकार है वो गरीबों की रक्षा नहीं कर पा रही है। वैश्वीकरण के दक्षिणपंथी आलोचक जो हैं वो क्या कहते हैं कि इससे राजनीतिक भी नुकसान है, आर्थिक, सांस्कृतिक, हर तरह के नुकसान है, यानी बुरे प्रभाव पड़ रहे हैं, ठीक है, प्रभाव जो है वो बुरे पड़ रहे हैं, ऐसा कहते हैं ये लोग। वैश्वीकरण से सांस्कृतिक प्रभाव भी बुरे पड़ रहे हैं। अभी मैंने आपको बताया था कि हमारी संस्कृति जो होती थी वो संस्कृति सभ्यता हम खो रहे हैं, हम कहीं ना कहीं अमेरिका या फिर जो वेस्टर्न कंट्री है उनकी सभ्यता को अपना रहे हैं, ठीक है। लोग अपनी पुरानी सदियों पुरानी परंपरा और संस्कृति को खो रहे हैं। वैश्वीकरण जो है विरोधी आंदोलन सिर्फ भारत में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में हो रहे हैं। अब ऐसे में क्या हुआ, जब पूरी दुनिया में वैश्वीकरण का विरोध होने लगा तो देखिए वैश्वीकरण के आपको फायदे नुकसान दोनों हैं। अभी तक मैं आपको बता रहा था उसमें फायदे भी मैंने बहुत बहुत सारे बताए थे, अब मैं आपको बता रहा हूँ नुकसान। तो ऐसे में क्या हुआ, दुनिया में बहुत सारे देश हैं, अब इतने सारे देशों में अलग अलग देशों, मान लो इंडिया में कुछ लोग वैश्वीकरण का विरोध करते हैं, ठीक है, अमेरिका में कुछ लोग वैश्वीकरण का विरोध करते हैं, जापान में कुछ लोग करते हैं, चाइना में कुछ लोग करते हैं, मान लो श्रीलंका में कुछ लोग करते हैं, ऐसे दुनिया भर में कुछ लोग हैं जो वैश्वीकरण का विरोध करते हैं। तो इन लोगों ने सोचा कि अगर हम अकेले विरोध करते रहेंगे तो कुछ नहीं होगा, क्यों ना हम सब मिल जाएं और मिलकर पूरी दुनिया में वैश्वीकरण का विरोध करें। तो इन लोगों ने अपना एक समूह बना लिया, अपना एक क्या बना लिया, ग्रुप बना लिया, अपना एक मंच बना लिया। तो वैश्वीकरण के विरोध के लिए एक मंच बनाया गया जिसको डब्ल्यू एस एफ के नाम से जाना जाता है। अब आपके लिए आज का पहला प्रश्न है, आप मुझे कमेंट में बताएंगे कि डब्ल्यू एस एफ जो वैश्वीकरण के विरोधियों का एक मंच है, इसका पूरा नाम क्या है, यानी इसका फुल फॉर्म क्या है, आप कमेंट में बताएं, ठीक है। तो इन्होंने क्या करा, अपना एक मंच बनाया जिसको डब्ल्यू एस एफ कहा गया। इस मंच के तहत मानव अधिकार कार्यकर्ता, पर्यावरणवादी, मजदूर लोग, युवा लोग, महिला कार्यकर्ता, ये सब क्या हुआ, एकजुट हो गए और इन्होंने मिलकर वैश्वीकरण का दुनिया भर में विरोध करना शुरू कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे सॉरी, यहाँ पे तो आपको आंसर दिख ही गया है।
आंसर पहले से ही था, चलो कोई नहीं। डब्ल्यू एस एफ की जो पहली बैठक थी वो 2001 के ब्राजील में हुई थी, ठीक है। और डब्ल्यू एस एफ की जो चौथी बैठक थी 2004 में मुंबई में हुई थी। और ये क्वेश्चन आपके उसमें पेपर में आया हुआ है कि डब्ल्यू एस एफ की पहली बैठक कब हुई थी, वन मार्क्स में आपके क्वेश्चन आया हुआ है। तो उम्मीद करता हूं आपको ये समझ में आया होगा। तो देखिए जो भी मैंने आपको क्वेश्चन बताए ना, पेपर में आपके इससे बाहर क्वेश्चन नहीं आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन एक भी, और इससे क्वेश्चन ज़्यादा बनते नहीं है। तो अब मैं आपको बता देता हूँ कि आखिर पेपर में क्वेश्चन किस तरह के आते हैं। बाकी आपको जो मैं important question कराऊंगा चैप्टर वाइज तो मैं आपको वहाँ पे भी बता दूंगा। इस चैप्टर से बहुत लिमिटेड क्वेश्चन आते हैं और किस प्रकार के क्वेश्चन आते हैं आप इसे थोड़ा सा समझिए। देखिए मैं यहाँ से क्वेश्चन आता है सबसे पहले कि वैश्वीकरण क्या है, तो आप बता दोगे वैश्वीकरण प्रभाव प्र, प्र, प्रवाह है, कई तरीके से हो सकता है। दूसरा आता है वैश्वीकरण के सांस्कृतिक प्रभाव बताओ। कई बार सांस्कृतिक पूछ लेते हैं, तो कई बार इसके राजनीतिक प्रभाव पूछ लेते हैं, कई बार इसके सामाजिक या फिर आर्थिक प्रभाव पूछे जा सकते हैं, ठीक है। ये हो जाता है आपके पेपर में क्वेश्चन आता है। कई बार ऐसे पूछ लेते हैं कि वैश्वीकरण के सकारात्मक और नकारात्मक बताओ। सकारात्मक में आप इसके फायदे बता दोगे क्या क्या फायदे हुए हैं, और नकारात्मक में आप इसकी कमियां बता दोगे। बस ये दो तीन लिमिटेड क्वेश्चन है जो आपके पेपर में पूछे जाते हैं। और एक मैक्सिमम से मैक्सिमम एक क्वेश्चन है जो कई बार आ सकता है, वह है वैश्वीकरण के कारण बताओ। इसके अलावा आज तक पिछले 12-14 साल के पेपर देख लोगे, कोई क्वेश्चन नहीं बना इस चैप्टर से, और ना ही इस चैप्टर से बनता है कोई क्वेश्चन। तो आप बिल्कुल बेफिक्र होकर इसे बिल्कुल अच्छे से याद कर लें जो जो आपको बताया है। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को। चैप्टर आपका पूरा कंप्लीट हो चुका है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।